Uttar Pradesh इन दिनों Mandir-Masjid की लड़ाई का अखाड़ा बना हुआ है। यहाँ एक के बाद एक कई मुद्दों की श्रृंखला सी चल पड़ी है, लेकिन अब ये मामला सिर्फ Uttar Pradesh में ही नहीं, दूसरे राज्यों में भी दस्तक देता नजर आ रहा है। जहां यूपी में पहले ही दो मामले कोर्ट पहुंच चुके हैं, तो वहीं अब एक और BJP शासित राज्य में ऐसे ही एक मामले को हवा देने की कोशिश की जा रही है। तो अब कहां उठ रही है चिंगारी, आइए देखते हैं इस खबर में। देश में जब से BJP सत्ता पर काबिज हुई है, देश में ध्रुवीकरण की राजनीति तेज हो गई है और हो भी क्यों ना, पार्टी को चुनावों में इसका फायदा भी तो मिल रहा है। ऐसे में फिलहाल Mandir-Masjid का मामला गरमाया हुआ है। वैसे भी BJP को मंदिर और मस्जिद का विवाद रास आता है, इसके सहारे वो ध्रुवीकरण की राजनीति आसानी से करने में सफल हो जाती है और आने वाले विधानसभा चुनावों में वो इसे मुद्दा जरूर बनाएगी और इसकी शुरुआत भी हो चुकी है। Uttar Pradesh से शुरू हुआ ये मामला अब BJP शासित कर्नाटक में पहुंचता दिख रहा है, क्योंकि Gyanvapi के बाद कर्नाटक के मंगलोर शहर में एक मस्जिद को लेकर माहौल गर्म हो गया है। चार दीवारी में छिपे मलाली मस्जिद के जीर्णोद्धार के दौरान जब कुछ हिस्से दिखने लगे तो लोगों ने दावा किया कि ये पुराना मंदिर है। मामले को गर्माता देख पुलिस ने इलाके में धारा 144 लगा दी है। ये धारा मस्जिद के आसपास वाले 500 मीटर के इलाके में लगाई गई थी। विवाद को देखते हुए स्थानीय अदालत ने आदेश जारी करके मस्जिद के जीर्णोद्धार के काम पर रोक लगा दी है। BJP शासित Uttar Pradesh से शुरू हुआ Mandir-Masjid विवाद कर्नाटक के साथ ही महाराष्ट्र में भी दस्तक दे चुका है और इसके जरिए Maharashtra Navnirman Sena चीफ अपनी राजनीति चमकाने की कोशिश कर रहे हैं। दरअसल एमएनएस ने पुणे में दो मंदिरों को लेकर जंग छेड़ दी है। उन्होंने आरोप लगाया कि मुगलों ने उन मंदिरों को तोड़कर वहां पर दरगाह का निर्माण करवाया। इस एक दावे ने इलाके में तनाव बढ़ा दिया है। पुलिस फोर्स को भी इलाके में बढ़ा दिया गया है। Raj Thackeray की तरफ से लगातार जिस तरह के मुद्दे उठाए जा रहे हैं वो BJP विरोधी दलों के उन सभी आरोपों को सही साबित करता है जो Raj Thackeray पर लगाए जा रहे हैं कि वो BJP के इशारे पर काम कर रहे हैं। वहीं कर्नाटक और महाराष्ट्र में इस मुद्दे के पहुंचने से BJP की मंशा पर सवाल उठने शुरू हो गए हैं कि आगामी चुनावों में जीत के लिए BJP ने नया मुद्दा ढूंढ ही लिया। db live ki report.